देखो, आज हमें पढ़ना है स्ट्रक्चर ऑफ Blastula. हमने क्लीवेज के प्रोसेस को, जिसमें एक जाइगोट में बहुत सारे डिवीजन्स होते हैं और उन डिवीजन्स के थ्रू Blastula का फॉर्मेशन होता है, उसको कंप्लीटली समझा दिया था। लेकिन Blastula के स्ट्रक्चर को समझाना थोड़ा सा बाकी था। तो चलिए आज हम देखते हैं स्ट्रक्चर ऑफ Blastula. Blastula का फॉर्मेशन कैसे होता है, हम थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं कि फॉर्मेशन एक्चुअल में होता कैसे। स्ट्रक्चर तो डिफाइन हो ही जाएगा, तो फॉर्मेशन को समझने के लिए इस स्ट्रक्चर को भी थोड़ा समझना जरूरी है। हालांकि हम इसे पहले डिफाइन कर चुके हैं। ये स्ट्रक्चर है morula. Morula क्या होता है? जिस टाइम पर 16 सेल्ड 16 सेल्ड स्ट्रक्चर जाइगोट से डेवलप हो जाता है, इस 16 सेल्ड स्ट्रक्चर को हम morula कहते हैं। Morula की जो आउटर लेयर होती है ये है एक्चुअल में जोना पेल्यूसिडा। क्लियर है ना? इसको हम जोना पेल्यूसिडा बोलते हैं, जो बहुत ही हार्ड लेयर होती है। इसके बाद जो टोटल सेल्स हैं 16 सेल्स के लिए अगर एक कॉमन नेम यूज करें जो हर बुक में आपको मिलता है, तो इन सारी सेल्स को हम ब्लास्टोमियर्स बोलते हैं। ब्लास्टोमियर्स, क्लियर। लेकिन अगर हम ब्लास्टोमियर्स, ये सारी की सारी सेल्स ब्लास्टोमियर्स हैं, लेकिन हमने इसमें बाहर की सेल्स को कुछ छोटा और कुछ फ्लैट बनाया है, जबकि अंदर की सेल्स कंपैरेटिवली लार्जर बनाई हैं। तो जो आउटर सेल्स हैं, इन सेल्स को हम माइक्रो, छोटी बनाई है तो इनको हम माइक्रोमियर बोलते हैं, और अंदर की जो सेल्स हैं इनको हम मैक्रोमियर बोलते हैं, मैक्रोमियर बोलते हैं। क्लियर है ना? इसी morula में कुछ चेंजेस होते हैं और चेंजेस के थ्रू जिस स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है वह है ये स्ट्रक्चर, और इसको हम Blastula बोलते हैं। Blastula या फिर आपको ब्लास्टोसिस्ट भी लिखा मिल सकता है। तो चाहे Blastula या ब्लास्टोसिस्ट एक ही बात होती है। जो माइक्रोमियर्स होती हैं, ये माइक्रोमियर्स, ये जो बाहर की लेयर होती है, इस लेयर के फॉर्मेशन का काम करती हैं। ये जो बाहर रेड कलर से हमने लेयर दिखाई है, माइक्रोमियर थी। इन माइक्रोमियर्स में कुछ कन्वर्जन होता है, थोड़ा सा ये फिट हो जाती हैं और, और इस लेयर को फॉर्म करती हैं। इस लेयर को हम क्या बोलते हैं?
एक्टोडर्म, या फिर हम इसको ट्रोफोब्लास्ट भी बोलते हैं। तो दोनों नाम दे सकते हैं इसको, चाहे आप इसको ट्रोफोएक्टोडर्म बोलें, चाहे आप इसको ट्रोफोब्लास्ट बोलें। इसके बाद क्या होता है, जो इसके सेंटर में पूरी सेल्स अंदर भरी रहती हैं जिनको हम मैक्रोमियर बोलते हैं, ये सारी की सारी मैक्रोमियर्स अरेंज हो जाती हैं अपर साइड की तरफ। आपको जब जाइगोट का स्ट्रक्चर बताया गया था तो उसमें बताया गया था कि जाइगोट के स्ट्रक्चर में बाहर की तरफ ये क्या है, जोना पेल्यूसिडा है। उसके बाद उसके नीचे इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन थी, इसमें इसका न्यूक्लियस था, जो दोनों के न्यूक्लियस स्पर्म ओवम के फर्टिलाइज होके ये जाइगोट का न्यूक्लियस बना, और इसमें इस साइड में दो पोलर न्यूक्लियाई दिखाए गए थे। जिस साइड में दो पोलर न्यूक्लियाई दिखाए गए थे, ये साइड थी एनिमल पोल। एनिमल पोल कुछ ऐसा ही होता है यहां पर भी। ये जो मैक्रोमियर की सेल्स होती हैं ये एनिमल पोल की तरफ शिफ्ट कर जाती हैं, सारी की सेल्स, सारी की सारी सेल्स पाइल्ड अप हो जाती हैं एनिमल पोल की तरफ। और ये जो मैक्रोमियर इधर अरेंज हो जाती हैं, ये जो स्ट्रक्चर बनाती हैं, इस स्ट्रक्चर को हम inner cell mass बोलते हैं। inner cell mass के अलावा हम इसको Embryonic नोब भी बोलते हैं। Embryonic नोब इसलिए बोलते हैं कि जितना भी एम्ब्रियो का पार्ट है, क्योंकि एम्ब्रियो से पूरी बॉडी का फॉर्मेशन होता है, तो जो हमारी बॉडी का फॉर्मेशन होना है, जितने भी ऑर्गन्स हमारी बॉडी में डेवलप होने हैं, वो इन्हीं सारी सेल्स के डिवीजन से होगा। कौन सी सेल्स? inner cell mass या फिर Embryonic नोब की सेल्स के डिवीजन से सारे बॉडी ऑर्गन्स का फॉर्मेशन होगा। क्लियर है ना? एक चीज और समझिए, जिस साइड में Embryonic नोब अरेंज है, इसे हमने क्या नाम दिया था? इसे हमने इस साइड को, इस पोल को हमने अभी कुछ देर पहले बताया था कि एनिमल, एनिमल पोल बोलते हैं। एनिमल पोल के साथ साथ इधर एम्ब्रियो अरेंज हो गया है। क्या अरेंज हो गया है? एम्ब्रियो का मेन पार्ट पूरा इधर अरेंज हो गया है। तो इसको हम क्या बोलेंगे? इसे हम Embryonic पोल भी बोल देते हैं, Embryonic पोल। और जो पार्ट इसका अपोजिट होता है, जिसे आपके जाइगोट में बेजिटाल पोल बोला गया था, या फिर एग सेल में जिसको बेजिटाल पोल बोला जाता है, एम्ब्रियो के जस्ट अपोजिट है, तो इसलिए इसको एब Embryonic पोल भी बोल देते हैं।
Ab embryonic pole. एक पॉइंट और देखने वाला है, सारी की सारी जो मैक्रोमियर्स हैं ये अरेंज होकर के Embryonic नोब या फिर inner cell mass बना लेती हैं, तो जो एरिया बचता है इस एरिया को क्या बोलते हैं? इस एरिया को हम ब्लास्टोसील, जो सीलोम, जो कैविटी Blastula के अंदर डेवलप हो जाती है, इसे हम ब्लास्टोसील बोलते हैं, ठीक है ना। या फिर इसे हम Blastula या फिर ब्लास्टोसिस्ट कैविटी भी बोल सकते हैं। ब्लास्टोसिस्ट कैविटी के नाम से भी आप इसको बोल सकते हैं। इतना स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है एक Blastula में। चलिए एक चीज और देखने वाली थी कि जो जोना पेल्यूसिडा था आखिर इसका क्या हुआ। आपको एक चीज पता होनी चाहिए, जब इंप्लांटेशन होता है, इंप्लांटेशन मींस जो Blastula है यही इंप्लांट होता है, यही अटैच होता है किसके साथ में, यूट्रस की वॉल के साथ में। एक दिन अगले स्ट्रक्चर में हम इस पूरे यूट्रस के फिगर को बना करके उसमें इन सारी स्टेप्स को दिखाने की कोशिश करेंगे, उस दिन आपको और अच्छे में अच्छे से समझ में आएगा। तो उसमें क्या है कि इंप्लांटेशन किस स्टेज पर होता है, Blastula फॉर्मेशन पर। इंप्लांटेशन कहां होना होता है, मेनली यूट्रस में। तो जो जोना पेल्यूसिडा है ये इंप्लांटेशन को रोकता है, और इंप्लांटेशन किस स्टेज पर होना है, ब्लास्टोसिस्ट या Blastula के फॉर्मेशन पर। तो जब Blastula बन जाता है तो जोना पेल्यूसिडा रेप्चर हो जाती है। तो हमने ये रेप्चर्ड पार्ट दिखाए हैं किसके, जोना पेल्यूसिडा के। क्लियर है? तो ये रेप्चर्ड पार्ट दिखाए हैं टूटे हुए जोना पेल्यूसिडा के, जो बिल्कुल अलग हो जाएंगे कुछ टाइम के बाद, और इसका Blastula का यूट्रस के साथ में इंप्लांटेशन हो जाएगा, प्लेसेंटा का फॉर्मेशन होगा।